Hello friends, welcome to our channel complete study. आज इस वीडियो में हम मैथ सॉल्यूशन करने वाले हैं। एक पेपर हुआ था ICS Jind Branch के अंदर, तो उसमें मैथ से टोटल पंद्रह क्वेश्चन पूछे गए थे। तो चलिए उनका सॉल्यूशन करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, जीरो दो तीन छः और सात अंकों से बनने वाली पाँच अंकों की बड़ी से बड़ी और छोटी से छोटी संख्या का अंतर क्या होगा? तो सबसे पहले हम इनसे बड़ी संख्या बना लेते हैं। बड़ी संख्या कैसे बनाएंगे? जो हमें पाँच अंक दे रखे हैं इनमें सबसे बड़ा अंक पहले लिखेंगे, तो सबसे बड़ा अंक सात है, उसके बाद एक छः, उसके बाद पाँच, फिर पाँच नहीं है यहाँ पर, यह तीन, फिर दो और जीरो। तो ये है पाँच अंकों की सबसे बड़ी से बड़ी संख्या जो हमें अंक दे रखे थे पाँच, उनसे हमने इसको बनाया है। फिर बनाएंगे एक छोटी संख्या। अब छोटी संख्या बनाएंगे तो सबसे पहले छोटा अंक लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर जीरो नहीं लिखेंगे। अगर जीरो लिखोगे पहले तो ये चार अंकों की संख्या बन जाएगी और हमें बनानी पाँच अंकों की। तो जीरो को छोड़कर फिर देखेंगे कौन सी संख्या छोटी है, तो दो यहाँ पर छोटा है। अब दो के बाद जीरो को लिखेंगे, दो जीरो, फिर छोटी संख्या थी तीन, उसके बाद है छः और उसके बाद है सात। तो ये बड़ी से बड़ी संख्या, ये छोटी से छोटी संख्या, इनका अंतर हमें निकालना है। तो अंतर निकालेंगे, यहाँ पर आएगा तीन, ये बचेगा ग्यारह में से छः गया तो पाँच, और बारह में से तीन गए तो नौ, और ये पाँच, और ये होगा यहाँ पर पाँच। तो पचपन हज़ार नौ सौ तिरपन इसका आंसर हो जाएगा। किस ऑप्शन में ये दे रखा है हमें? Option C. Question number second, यदि x की पावर तेरह प्लस वन, अगर हम इसको डिवाइड करें x माइनस वन से, तो शेषफल कितना होगा? X की पावर तेरह प्लस में वन, इसको डिवाइड करना है x माइनस वन से और रिमाइंडर निकालना है। तो ऐसे क्वेश्चन आ जाएं तो कैसे सोल्व करेंगे? एक तरीका होता है भाग विधि से, लेकिन भाग विधि से नहीं करेंगे, उसमें टाइम ज़्यादा लगता है। इसका तरीका मैंने बताया था अभी रिमाइंडर की क्लास डाली तब भी, कि जो भाजक होता है उसको हम जीरो के बराबर रखेंगे। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आएगी? वन। अब इस वन को हम पुट कर देंगे इस भाज्य के अंदर, यानी कि संख्या के अंदर। तो वन पुट करेंगे तो एक की पावर तेरह, तो एक रहेगा और प्लस में एक कितना हो जाएगा ये दो, तो दो इसका रिमाइंडर बचेगा, option D. Question number three, simplification से है दो सही तीन बटा चार, इसको सोल्व करेंगे तो चार दूनी आठ, आठ और तीन ग्यारह बटा चार, और डिवाइड में इसको सोल्व करें तो छः कम छः और पाँच ग्यारह बटा छः। फिर डिवाइड, डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई संख्या को पलट देंगे तो आठ बटा सात। अब ब्रैकेट को सोल्व करेंगे तो यहाँ से आएगा एलसीएम तीन चौका बारह, यहाँ से आएगा चार और यहाँ से तीन, प्लस में पाँच बटा सात, भाग की जगह गुणा संख्या पलट देंगे सात बटा तीन और गुणा में तीन बटा चार। इसको सोल्व करें तो ग्यारह से ग्यारह कैंसिल, छः ऊपर जाएगा चार नीचे, गुणा में आठ बटा सात, गुणा में ये हो जाएगा सात बटा बारह और प्लस में इसको सोल्व करें तो सात से सात कैंसिल हो जाएगा, तीन से तीन कैंसिल, तो पाँच बटा चार, यहाँ से सात से सात कैंसिल और ये हो जाएगा छः आठ अड़तालीस और बारह चौका अड़तालीस, इससे कैंसिल, तो यहाँ से बचेगा एक, तो एक प्लस में इसको डिवाइड करें तो एक प्लस में ये होगा एक बटा चार, यानी कि ये हो जाएगा दो सही एक बटा चार, option D. Question number four, कुछ दोस्तों ने पिकनिक पर जाकर खाने पर दो सौ सत्तर रुपये खर्च करने की योजना बनाई। उनमें से तीन पिकनिक पर नहीं गए। फलस्वरूप शेष दोस्तों में से प्रत्येक को अपने हिस्से से तीन रुपये अधिक देने पड़े। तब उस पिकनिक में शामिल दोस्तों की संख्या कितनी थी? तो हमसे ये बोला कि पिकनिक पर दोस्त कितने गए थे। प्लान तो कुछ नहीं बनाया था, लेकिन तीन दोस्त फिर नहीं गए, तो गए कितने हैं वो हमसे पूछा है। रुपए कितने खर्च करने थे? दो सौ सत्तर। तो ये रुपये तो फिक्स हैं, जो पहले दोस्त गए थे उनके लिए भी फिक्स हैं, बाद में जाएंगे तो रुपये तो इतने ही खर्च करने हैं। तो मान लेते हैं कि पहले दोस्त एक्स गए थे और बाद में कितने दोस्त नहीं गए, तीन पिकनिक पर नहीं गए, तो एक्स माइनस तीन नहीं गए। हमसे क्या पूछा है, तब पिकनिक में शामिल दोस्तों की संख्या क्या है, यानी कि ये वैल्यू हमें निकालनी है। तो इसको हम करेंगे बाई ऑप्शन से। बेसिक इसका मैंने बता रखा है, ICS ओल्ड जनरल का जब चैप्टर कराया था एवरेज वाला, तो उसमें मैंने इसका बेसिक बताया था। यहाँ पर हम देखेंगे ऑप्शन से, तो ऑप्शन में हमें ये वैल्यू दे रखी है। पहला ऑप्शन उठाते पंद्रह, तो पंद्रह दे रखा है, तो पंद्रह भी दो सौ सत्तर से पूरा पूरा भाग होना चाहिए। तो भाग करके देखें तो ये हो जाएगा पंद्रह एकम पंद्रह, बचेगा बारह, पंद्रह आठ एक सौ बीस, तो पूरा भाग हो जाएगा अठारह रुपये यहाँ से आएंगे। तो पहले कितने होंगे, अब पंद्रह हैं, पंद्रह पिकनिक पर गए हैं, तो प्लान कितने ने बनाया होगा, अठारह लोगों ने बनाया होगा, क्योंकि तीन ने कैंसिल कर दिया था जाना। तो दो सौ सत्तर अब अठारह से भी भाग होना चाहिए था, तो इसको भाग करके देखें नौ से नौ दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस, दो से कैंसिल करेंगे पंद्रह, तो हर एक के लिए पंद्रह रुपये आएंगे और अब आ रहे हैं अठारह, तो तीन रुपये बढ़ गए। इसने यही बात हमसे बोली थी कि तीन रुपये अधिक देने पड़ेंगे, तो ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा। कोई दूसरा ऑप्शन उठा के देखोगे, जैसे बी उठाओगे तो बी में है नौ, अब दो सौ सत्तर को नौ से भाग करोगे तो ये तो पूरा पूरा भाग हो जाएगा, तीस रुपये आएंगे। तो पहले ये तो जाने वाले हैं, पहले प्लान कितने ने बनाया होगा, तीन ज़्यादा यानी कि बारह ने। अब दो सौ सत्तर को बारह से डिवाइड करोगे तो भाग नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन बी हमारा आंसर नहीं हो सकता। सी को अगर उठाएं बारह, तो बारह से भाग करके देखेंगे दो सौ सत्तर को तो ये भाग नहीं होगा, ये भी आंसर नहीं हो सकता। डी देखें सोलह, तो दो सौ सत्तर को भाग करेंगे सोलह से, ये भी भाग नहीं होगा, तो एक ही ऑप्शन हमारा ए, ये इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, एक समिति के आठ सदस्यों की औसत आयु चालीस वर्ष थी। एक पचपन वर्षीय सदस्य के सेवानिवृत्त होने पर इसके स्थान पर एक उनतालीस वर्ष व्यक्ति इस समिति का सदस्य बन जाता है। वर्तमान समिति की औसत आयु क्या है? समिति थी आठ सदस्यों की और इनकी एवरेज आयु थी चालीस वर्ष। फिर एक मेंबर रिटायर हो गया जिसकी आयु थी पचपन वर्ष और उसकी जगह एक मेंबर और आ गया जिसकी आयु कितनी थी थर्टी नाइन। तो गया है पचपन वर्ष का और आया है उनतालीस वर्ष का, तो कितनी आयु कम हो जाएगी, ये है इससे सोलह वर्ष कम, यानी कि सोलह वर्ष आयु कम हो जाएगी। तो कम हुई है तो ये सभी में से बराबर बराबर कम होगी, यानी कि ये कितना एवरेज हो जाएगा, यानी कि सोलह को अगर हम आठ में बराबर बराबर बांटें तो कितना आएगा, ये ये आएगा दो, यानी कि एवरेज अब दो कम हो जाएगी। पहले चालीस थी तो अब हो जाएगी अड़तीस। ये इसका डायरेक्ट तरीका था, वरना फिर इसको हमें गुणा करके सोल्व करना पड़ता कि आठ मेंबर हैं, चालीस औसत है, तो ये हो जाएगा तीन सौ बीस। फिर पचपन चला गया, पचपन इसमें से माइनस करेंगे, उनतालीस का आ गया, इसको सोल्व करेंगे, जो निकल कर आएगा उसको आठ से भाग करेंगे, फिर वो आंसर होगा। यहाँ से डायरेक्ट पता चल जाता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। यदि किसी शंकु की ऊंचाई तथा आधार के अर्धव्यास में से प्रत्येक को हंड्रेड परसेंट बढ़ा दिया जाए तो इसका आयतन पहले आयतन का कितना प्रतिशत बढ़ जाएगा। तो हमें एक कोण दे रखा है और फिर क्या बोला कि इसकी ऊंचाई और रेडियस हमने हंड्रेड परसेंट बढ़ा दी। मान लेते हैं पहले हाइट थी एच, अब हंड्रेड परसेंट बढ़ा दी, इसका मतलब एच है तो एच ही बढ़ा दी तो कितनी हो जाएगी अब टू एच। पहले रेडियस आर थी, हंड्रेड परसेंट बढ़ा दी तो अब हो जाएगी टू आर. पूछा क्या है आयतन यानी कि वॉल्यूम, तो कोण का वॉल्यूम कितना होता है one by three pi r square h. इसकी रेशियो निकाल लेते हैं तो कांस्टेंट वैल्यू तो कैंसिल हो जाएंगी। अब यहाँ पर रेडियस थी आर और एच यही था, यानी कि यहाँ पर तो यही वॉल्यूम रहेगा और यहाँ पर रहेगा आर कितना है यहाँ पर टू आर, तो टू are का स्क्वायर करेंगे तो फोर आर स्क्वायर, एच कितना है टू एच, तो एच की जगह टू एच रखेंगे तो ये हो जाएगा चार दूनी आठ, आठ आर स्क्वायर एच और यहाँ पर था आर स्क्वायर एच, तो कितने की वृद्धि हो गई, यहाँ पर एक है ये आठ है तो सात की वृद्धि हो गई, सात आर स्क्वायर एच की वृद्धि हो गई किसके ऊपर, आर स्क्वायर एच के ऊपर मल्टीप्लाई में हंड्रेड, इससे कैंसिल यानी कि सात सौ परसेंट की वृद्धि हो गई, option A. Question number seven, जितने समय में एक खरगोश पांच छलांगे लगाता है उतनी ही देर में एक कुत्ता तीन छलांगे लगाता है। यदि कुत्ते की एक छलांग में तय की गई दूरी खरगोश की तीन छलांगों में तय की गई दूरी के बराबर हो तो कुत्ते व खरगोश की चालों का अनुपात क्या होगा। इसको मैंने किरण वाले बुक में कराया था जब रेशियो चैप्टर कराया, ऐसे दो क्वेश्चन हमने वहाँ पर सोल्व किए थे। तो क्या करना है यहाँ पर, ये छलांगे लगा रहे हैं तो यहाँ पर लिखेंगे छलांग, एक है खरगोश रैबिट और एक है डॉग। तो खरगोश लगाता है पांच छलांग, उतने ही समय में कुत्ता लगाता है तीन छलांग। उसके बाद बोला यदि कुत्ते की एक छलांग यानी कि एक छलांग कुत्ते की और तीन छलांगे खरगोश की, तो थ्री are, जितनी दूरी कुत्ता एक छलांग में तय करता है उतनी ही दूरी खरगोश तीन छलांग में तय करता है, यानी कि जो इनकी डिस्टेंस है वो बराबर है। तो डी आर को इस साइड लेके आएंगे तो ये हो जाएगा तीन बटा एक। अब ये क्या है, एक छलांग में तय की गई दूरी है। कुत्ता एक छलांग में तीन यूनिट, यूनिट मान लो इसको, तीन यूनिट डिस्टेंस कवर करता है और रैबिट एक छलांग में एक यूनिट डिस्टेंस कवर करता है। तो यहाँ से हो जाएगी डिस्टेंस पर छलांग, एक छलांग में तय की गई डिस्टेंस कितनी करता है रैबिट वन और डॉग करता है थ्री, तो टोटल डिस्टेंस कितनी हो जाएगी इसकी पाँच और इसकी नौ। पूछा स्पीड, तो स्पीड की रेशियो भी यही रहेगी पाँच रेशियो नौ, क्योंकि डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है स्पीड मल्टीप्लाई में टाइम। जब टाइम कांस्टेंट होगा तो डिस्टेंस और स्पीड की जो रेशियो होगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो हमसे पूछा क्या है कि कुत्ते व खरगोश की चालों का अनुपात पहले डॉग की बताइए, डॉग और रैबिट इनकी डिस्टेंस, तो इसकी है नौ और इसकी है पाँच, तो नौ रेशियो पाँच इसका आंसर होगा option B. Question number eight, A ने चौदह सौ रुपये की पूंजी लगाकर एक व्यापार आरंभ किया। पाँच महीने पश्चात बी तथा इसके दो महीने पश्चात सी भी कुछ पूंजी लगाकर व्यापार में साझा हो गया। यदि वर्ष के अंत में प्राप्त लाभ चार रेशियो तीन रेशियो दो के अनुपात में बांटा गया तो बी तथा सी द्वारा लगाई पूंजी कितनी है? तीन मेंबर हैं ए, बी और सी। ए ने पूंजी लगाई है चौदह सौ रुपये की और इसके पाँच महीने बाद, इसके पाँच महीने बाद आया बी, इसने कुछ पूंजी लगाई होगी वो हमें दे नहीं रखी, मान लेते हैं एक्स पूंजी लगाई, और बी के जुड़ने के दो महीने बाद आया सी और इसने पूंजी लगाई वाई, इसकी पूंजी भी हमें नहीं दे रखी। फिर बोला कि एक वर्ष के अंत में, तो ए तो स्टार्टिंग से काम कर रहा है यानी कि इसने बारह महीने तक काम किया, और बी आया था पाँच महीने लेट, तो ये कितने महीने काम करेगा? सात महीने, क्योंकि पाँच महीने तो ऑलरेडी लेट है, एक वर्ष इन्हें काम करना है। और सी कितने महीने काम करेगा? सी खुद बी के आने के दो महीने लेट था, तो ये करेगा पाँच महीने। अब जो इनकी रेशियो है वो रेशियो हमें दे रखी है चार रेशियो तीन रेशियो दो, ये है प्रॉफिट की रेशियो। प्रॉफिट क्या होता है? इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लाई में टाइम। तो यहाँ पर हम इन दोनों रेशियो को बराबर रख लेते हैं। जो ए की प्रॉफिट है, जो ए का प्रॉफिट है वो है चौदह सौ गुणा बारह, और जो बी का प्रॉफिट है सेवन एक्स, इनकी रेशियो कितनी है? चार रेशियो तीन। तो यहाँ से अगर हम एक्स की वैल्यू निकालें तो सात से कैंसिल करेंगे तो ये होगा दो सौ, चार से कैंसिल करेंगे तो तीन, अब तीन इस साइड आएगा, एक्स इस साइड आएगा, तो एक्स बराबर तीन तीन नौ, नौ दूनी अठारह, तो एक्स की वैल्यू अठारह सौ। एक्स क्या था? बी की पूंजी थी। अब इन दोनों रेशियो को बराबर रखेंगे, चौदह सौ गुणा बारह डिवाइड में ये प्रॉफिट है ए का और सी का प्रॉफिट कितना है फाइव वाई, और इनकी रेशियो कितनी है चार बटा दो, पाँच से कैंसिल करेंगे, पाँच दूनी दस, पाँच अट्ठे चालीस, जीरो, चार से कैंसिल करेंगे चार तीय बारह, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो वाई की वैल्यू आएगी यहाँ से दो तिया छः, जीरो छः अट्ठे अड़तालीस, चार छः दूनी बारह, बारह और चार सोलह। तो ये है सी की पूंजी अठारह सौ और सोलह सौ अस्सी, option A. Question number nine, एक धारा की गति पाँच किलोमीटर पर हावर है। एक मोटर बोट दस किलोमीटर धारा के विरुद्ध जाकर फिर वापस उसी स्थान पर पचास मिनट में पहुंचती है। मोटर बोट की गति स्थिर जल में कितनी है? धारा की चाल दे रखी है, यानी कि यू हमें दे रखा है पाँच किलोमीटर पर हावर एक मोटर बोट 10 किलोमीटर धारा के विरुद्ध जाकर, यानी कि डिस्टेंस कितना है 10 किलोमीटर। टोटल टाइम हमें दे रखा है 50 मिनट। निकालना क्या है, वी की वैल्यू, यानी कि मोटर बोट की स्पीड। अब टोटल टाइम हमें दे रखा है यानी कि धारा के विरुद्ध जाकर, तो टाइम क्या हो जाएगा, फॉर्मूला होता है distance is equal to speed multiply में टाइम। टाइम हमें निकालना है तो डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। डिस्टेंस हमें दे रखी है दस किलोमीटर की, स्पीड हो जाएगी विरुद्ध जा रहा है यानी कि धारा के विरुद्ध, तो स्पीड कितनी हो जाएगी वी माइनस यू. फिर वापस आएगा तो वापस आएगा तो धारा के साथ आएगा, यानी कि दस डिवाइड में we plus में you, speed हो जाएगी धारा की दिशा में। और यहाँ से टोटल टाइम उसे लग रहा है पचास मिनट। अब ये किलोमीटर में है, ये स्पीड भी किलोमीटर पर हावर में है, तो इसको भी हम हावर में बना लेंगे, यानी कि साठ से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पर हमें एक वैल्यू दे रखी है यू की, दस डिवाइड में वी माइनस पाँच प्लस में दस डिवाइड में we plus में पाँच बराबर में पाँच बटा छः। अब इसको सोल्व नहीं करेंगे, इसमें टाइम ज़्यादा लगेगा, ऑप्शन की हेल्प ले लेंगे। ऑप्शन हमें दे रखे हैं, पहला ऑप्शन उठाएं बीस, तो वी हमसे पूछा, वी की जगह क्या रखेंगे बीस, अगर यहाँ पर बीस रखेंगे तो दस, बीस में से पाँच गया तो पंद्रह प्लस में दस, यह है बीस और पाँच पच्चीस, तो इनको जोड़ें तो पाँच से कैंसिल कर लेते हैं, दो बटा तीन, दो बटा पाँच, क्या आना चाहिए था पाँच बटा छः, तो तीन पाँच पंद्रह, एल सी एम आएगा पंद्रह से छः नहीं बन सकता, यानी कि ये ऑप्शन हमारा सही नहीं हो सकता। अब ऑप्शन सेकंड देखते हैं पच्चीस, तो दस पच्चीस माइनस पाँच कितना हो जाएगा बीस, प्लस में दस पच्चीस और पाँच तीस, ये जीरो से जीरो कैंसिल, एक बटा दो प्लस में एक बटा तीन, इनको ऐड करेंगे तो नीचे छः तीन और दो पाँच, पाँच बटा छः, ये इसका आंसर आना चाहिए था, यानी कि जो ऑप्शन बी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर। चार सौ व्यक्ति नौ घंटे प्रतिदिन कार्य करके किसी कार्य के एक बटा चार भाग को दस दिन में पूरा करते हैं। शेष बचे कार्य को आठ घंटे प्रतिदिन काम करके बीस दिनों में पूरा करने के लिए जितने अतिरिक्त व्यक्तियों की आवश्यकता होगी उनकी संख्या क्या है। तो एक फॉर्मूला पढ़ा था एम डी एच का, M one D one H one divide में W one is equal to M two D two H two divide में डब्ल्यू टू। यहाँ पर जो जो वैल्यू हमें दे रखी है वो पुट कर देंगे। तो चार सौ व्यक्ति, एम की जगह चार सौ, नौ घंटे प्रतिदिन कार्य करके, यानी एच की वैल्यू नौ है, किसी कार्य के एक बटा चार को काम कितना है एक बटा चार, पूरा काम नहीं है, काम एक बटा चार, तो चार ऊपर चला जाएगा और दस दिन में पूरा करते हैं, ये डी की वैल्यू है। फिर क्या पूछा है, शेष बचे कार्य को काम कर दिया एक बटा चार, शेष कितना रह जाएगा तीन बटा चार, क्योंकि इनको जोड़ेंगे तभी पूरा काम आएगा एक के बराबर। तो शेष कार्य कितना है तीन बटा चार, तो तीन चार ऊपर चला जाएगा और प्रतिदिन आठ घंटे काम करके एच की वैल्यू आठ है, और फिर बोला कि बीस दिनों में पूरा करना है तो अतिरिक्त व्यक्ति कितने लगेंगे। पहले व्यक्ति थे चार सौ, हम मान लेते हैं अब आगे एक्स व्यक्ति, तो चार सौ प्लस में एक्स इसे पूरा करेंगे। यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालनी है तो इसको सोल्व करते हैं। चार से चार कैंसिल और आठ से कैंसिल करेंगे तो ये आएगा पचास, जीरो से जीरो कैंसिल और दो से कैंसिल करें तो पच्चीस, तीन इस साइड आएगा तो मल्टीप्लाई में, तो ये हो जाएगा नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस गुणा पच्चीस बराबर चार सौ प्लस में एक्स, पच्चीस गुणा सत्ताईस तो पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस और छः सौ पच्चीस में पचास जोड़ेंगे तो छः सौ पिचहत्तर बराबर चार सौ प्लस में एक्स, एक्स हो जाएगा छः सौ पिचहत्तर माइनस चार सौ यानी कि दो सौ पिचहत्तर, तो दो सौ पिचहत्तर व्यक्ति और लगेंगे, option B. Question number eleven, पंद्रह सौ पचास रुपये में से कुछ धन पाँच प्रतिशत तथा शेष धन आठ प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से उधार दिया गया है। यदि संपूर्ण धन पर तीन वर्ष बाद ब्याज तीन सौ रुपये प्राप्त हो तो पाँच प्रतिशत तथा आठ प्रतिशत दर पर दिए गए धन में अनुपात क्या होगा। टोटल धनराशि थी पंद्रह सौ पचास, इसको दो भागों में इसने डिवाइड करके इंटरेस्ट पर दिया। तो मान लेते हैं पहला भाग एक्स है तो दूसरा भाग हो जाएगा पंद्रह सौ पचास माइनस एक्स। अब इस राशि को एक्स को इसने दिया पाँच परसेंट की रेट पर, कितने समय के लिए, तीन वर्ष के लिए, तो यहाँ से कुछ ब्याज आएगा। ये है सिंपल इंटरेस्ट का formula, P R T divide में हंड्रेड। अब दूसरी राशि को यानी पंद्रह सौ पचास माइनस एक्स, इसको दिया इसने आठ परसेंट की रेट पर तीन वर्ष के लिए, तो यहाँ से कुछ ब्याज आएगा और ये टोटल ब्याज हमें दे रखा है तीन सौ रुपये। तो हमें इन दोनों की रेशियो निकालनी है। पहले एक्स निकालते हैं यहाँ से, तो ये हो जाएगा सौ कॉमन लेके यहाँ पर मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो यहाँ से सौ हट गया। अब ये हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह एक्स प्लस में आठ तिया चौबीस, पंद्रह सौ पचास गुणा में चौबीस माइनस में चौबीस एक्स बराबर में कितना हो जाएगा तीस हज़ार। अब इसको सोल्व करें तो चौबीस में से पंद्रह माइनस करेंगे तो नौ और माइनस का नौ एक्स बराबर इसकी मल्टीप्लाई करें तो कितना आएगा ये जीरो, चौबीस पंजे एक सौ बीस ऐसा लगेगी बारह, चौबीस पंजे एक सौ बीस और बारह एक सौ बत्तीस, दो ऐसा लगेगी तेरह, चौबीस एकम चौबीस और तेरह ये हो जाएगा चौंतीस और तीन सैंतीस, यानी कि सैंतीस हज़ार दो सौ। तो सैंतीस हज़ार दो सौ में से ये माइनस करेंगे तीस हज़ार, तो ये बराबर होगा माइनस का आएगा बहत्तर सौ, माइनस से माइनस कैंसिल, एक्स की वैल्यू कितनी होगी आठ सौ। तो पहली धनराशि थी आठ सौ, दूसरी हो जाएगी सात सौ पचास, इसकी रेशियो निकालनी थी, जीरो से जीरो कैंसिल, पाँच से कैंसिल करें तो सोलह पंजे अस्सी और पंद्रह पंजे पिचहत्तर, तो सोलह रेशियो पंद्रह इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर बारह, गत्ते के चार वर्ताकार टुकड़ों को, जिनमें से प्रत्येक की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है, इस प्रकार रखा गया है कि प्रत्येक टुकड़ा अन्य दो टुकड़ों को स्पर्श करता है। इन चार टुकड़ों के बीच घिरे खाली स्थान का क्षेत्रफल कितना होगा? तो हमें यहाँ पर चार सर्कल दे रखे हैं और ये सर्कल इस प्रकार रखे गए हैं कि एक सर्कल बाकी दो सर्कल को टच करता है। इस तरह से चार सर्कल रखे गए हैं। तो ये इनका सेंटर हो जाएगा। सेंटर को अगर यहाँ से हम मिलाएं ऐसे, तो इस तरह से ये एक चतुर्भुज बन जाएगी। अब सर्कल की रेडियस हमें दे रखी थी सात सेंटीमीटर की, तो ये रेडियस सात होगी और इस सर्कल की ये रेडियस हो जाएगी सात, ये सात होगी, ये सात, तो इसकी साइड कितनी हो जाएगी एक फोर्टीन सेंटीमीटर, सभी साइड फोर्टीन सेंटीमीटर, इसका मतलब ये एक स्क्वायर है। तो स्क्वायर का एरिया कितना होता है, ए स्क्वायर, इनकी साइड का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा सात और सात चौदह, साइड कितनी है यहाँ पर चौदह, चौदह का स्क्वायर करेंगे एक सौ छियानवे सेंटीमीटर। तो जो स्क्वायर है इसका अंदर का जो एरिया है ये एक सौ छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर है। हमें एरिया निकालना है जो इन सर्कल के बीच में है, ये वाला एरिया। इनको कैसे निकाल सकते हैं? जो हमने स्क्वायर का एरिया निकाला है, अगर इसमें से हम ये जो हमें ये सेक्टर बनाए दिखाई दे रहे हैं, चार सेक्टर होंगे, एक दो तीन चार। अगर इन चार सेक्टर का एरिया इसमें से माइनस कर दे पूरे में से, तो इसका एरिया निकल कर आ जाएगा। अब सेक्टर का एरिया ये होता है pi r square theta divide में थ्री सिक्सटी, ये नाइन्टी है तो यहाँ से कितना आ जाएगा, ये एक सेक्टर है, निकालना चार सेक्टर का। या फिर ऐसे याद रख सकते हो कि जो सर्कल है ये चौथा हिस्सा इसका, और ऐसे ये चार हिस्से हैं, तो कुल मिलाकर ये एक सर्कल बन जाएगा। तो एक सर्कल का एरिया हमें यहाँ से माइनस करना है, तो सर्कल का एरिया हो जाएगा पाई आर स्क्वायर. यहाँ से सोल्व करोगे तो अभी इतना ही आएगा। तो ये हो जाएगा बाईस बटा सात, रेडियस है सात, सात गुणा सात, इससे कैंसिल, ये हो जाएगा सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इसमें से इसको माइनस कर देते हैं, कितना आएगा दो और चार, यानी बयालीस सेंटीमीटर स्क्वायर इसका एरिया आ जाएगा, ये अंदर वाला जो ये एरिया है, ऑप्शन बी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। Find the reciprocal of fifth root दे रखा है और अंदर क्या बारह सही दो सौ नौ डिवाइड में दो सौ तैंतालीस, इसको हमें सोल्व करना है। बिल्कुल एक दो सेकंड का क्वेश्चन था ये। दो सौ तैंतालीस हमें पता है ये है तीन की पावर पाँच। अब इसको हम सोल्व करेंगे तो फिफ्थ रूट है तो पूरे की पावर एक बटा पाँच आएगा, तो एक बटा पाँच से कैंसिल हो जाएगा, नीचे तीन है, नीचे तीन आएगा, यहाँ से ऊपर कुछ आएगी वैल्यू, नीचे तीन। इसने हमसे ये बोला कि इसका रेसिप्रोकल बताओ, यानी कि इसका उल्टा, तो तीन ऊपर चला जाएगा। अब ऑप्शन चेक करें कितने ऑप्शन में ऊपर तीन है, एक ही ऑप्शन में है ऑप्शन ए, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। इसको सोल्व ही नहीं करना था पूरा, तो अगर पूरा सोल्व करें तो कैसे करेंगे वो देखो।
जब इसको हम सोल्व करेंगे इस मिक्स्ड फ्रैक्शन को, तो यहाँ से आएगा इकतीस सौ पच्चीस और नीचे दो सौ तैंतालीस और इसका फिफ्थ रूट। अब इकतीस सौ पच्चीस ये होता है पाँच की पावर पाँच और दो सौ तैंतालीस ये होता है तीन की पावर पाँच और इसका फिफ्थ रूट है। तो ये हो जाएगा पाँच की पावर पाँच, तीन की पावर पाँच, इस पूरे की पावर एक बटा पाँच। तो पाँच से पाँच कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा पाँच बटा तीन। हमसे पूछा था इसका रेसिप्रोकल यानी कि इसका उल्टा कितना हो जाएगा, तीन बटा पाँच, option A. Question number fourteen, एक रुपये के बीस सिक्के, पचास पैसे के दस सिक्के और पच्चीस पैसे के सात सिक्के, इनमें से छः सिक्कों को कितने प्रकार से चुना जा सकता है? तो एक फॉर्मूला होता है एन सी आर का। एन यहाँ पर क्या होता है, टोटल, जो भी टोटल वैल्यू हमें दे रखी होंगी वो, और आर यहाँ पर जो हमें सेलेक्ट करनी है, जो हमें निकालनी है, चुननी है, वो आर है। तो यहाँ पर सिक्के कितने हैं कुल, तो ये हो जाएगा बीस और दस तीस, तीस और सात सैंतीस, तो एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी थर्टी सेवन, और आर यहाँ पर हो जाएगा छः सिक्के हमें यहाँ पर चुनने हैं, तो आर छः फॉर्मूले में रखेंगे तो थर्टी सेवन सी सिक्स, तो ये इसका आंसर हो जाएगा option C. Question number fifteen, एक संदूक में बीस बल्ब हैं जिनमें से चार खराब हैं, यादृच्छिक रूप से दो बल्ब निकाले जाते हैं, कम से कम एक खराब बल्ब निकालने की प्रायिकता क्या होगी, यानी कि रैंडमली हमें दो बल्ब निकालने हैं तो उन दो बल्बों में से कम से कम एक बल्ब खराब होना चाहिए। टोटल बल्ब कितने दे रखे हैं, बीस, डिफेक्टिव कितने हैं, चार, तो सही कितने रहेंगे, यानी जो परफेक्ट बल्ब हैं जो काम कर रहे हैं वो कितने बल्ब होंगे, सोलह। अब हमें क्या निकालना, दो बल्ब हमें निकालने जिसमें से कम से कम एक बल्ब क्या होना चाहिए, खराब होना चाहिए। तो अभी पीछे सीखा था फोर्टीन में फॉर्मूला होता है एन सी आर, एन मतलब टोटल, आर मतलब जो सिलेक्ट करने हैं, तो सिलेक्ट करने कम से कम एक खराब हो, खराब कितने हैं टोटल चार, तो एन की जगह चार होगा, सी इसमें से एक निकालना कम से कम एक, और टोटल निकालने थे दो, तो एक खराब है तो एक हमें फिर ठीक निकालना पड़ेगा, एक निकालना ठीक, ठीक कितने थे सोलह, सोलह में से एक ठीक निकाला, चार खराब में से एक निकाला, तो टोटल दो बल्ब हमने निकाल लिए, ये इसने बोला था, तो ये तो कम से कम बोला है, तो ज़्यादा से ज़्यादा हम दो खराब भी निकाल सकते हैं। टोटल हमें दो बल्ब निकालने हैं, उनमें कम से कम एक खराब होना चाहिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा दोनों भी खराब हो सकते हैं। या के लिए यहाँ पर प्लस का साइन आता है और एंड के लिए यहाँ पर आता है मल्टीप्लाई का। ये सब परमुटेशन और कम्बिनेशन में हमें सीखना पड़ता है। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा दो बल्ब खराब लेने हैं, यानी कि दो, और ये हो जाएगा कितने में से, चार थे टोटल, तो दो यहाँ पर ले लिए, तो जो सही उसमें से तो हमें जीरो लेना पड़ेगा, तो एन सी जीरो कितना होता है, ये वन होता है, इसको लिखें सही नहीं लिखें, और नीचे आएगा टोटल, टोटल थे बीस बल्ब, इसमें से हमें निकालने हैं दो बल्ब, तो इसको सोल्व कर लेते हैं। एन सी आर का फॉर्मूला होता है N factorial N minus R का फैक्टोरियल और आर फैक्टोरियल, तो इसको सोल्व करें तो चार का फैक्टोरियल और नीचे आएगा ये तीन का फैक्टोरियल और मल्टीप्लाई में एक का फैक्टोरियल, और मल्टीप्लाई में सोलह का फैक्टोरियल, सोलह में से एक माइनस करेंगे पंद्रह का फैक्टोरियल और ये होगा एक का फैक्टोरियल और प्लस में चार का फैक्टोरियल और ये होगा दो का फैक्टोरियल मल्टीप्लाई में दो का फैक्टोरियल, डिवाइड में बीस का फैक्टोरियल डिवाइड में अट्ठारह का फैक्टोरियल मल्टीप्लाई में दो का फैक्टोरियल। इसको सोल्व करें तो ये हो जाएगा चार गुणा तीन का फैक्टोरियल, तो तीन के फैक्टोरियल से कैंसिल, यहाँ से कितना आएगा चार, मल्टीप्लाई में इसको सोल्व करें तो सोलह गुना में पंद्रह फैक्टोरियल, पंद्रह फैक्टोरियल से पंद्रह फैक्टोरियल कैंसिल, ऊपर कितना बचेगा सोलह, प्लस में यहाँ से कैंसिल करेंगे तो चार गुना तीन, चार गुना तीन गुना दो फैक्टोरियल, तो दो फैक्टोरियल से ये कैंसिल, ये हो जाएगा दो गुना एक, दो से कैंसिल करेंगे चार, कितना होगा दो, दो तिया छः, तो यहाँ से आएगा छः, डिवाइड में इसको सोल्व करेंगे तो ये होगा बीस गुणा में उन्नीस गुणा में अठारह फैक्टोरियल, अठारह तक रख लेते हैं क्योंकि नीचे कैंसिल कर सकते हैं। ये अठारह फैक्टोरियल मल्टीप्लाई में दो गुणा में एक फैक्टोरियल, एक तक तो फैक्टोरियल नहीं लिखते हैं, दो गुणा एक, लास्ट तक जाते हैं एक तक, अठारह से अठारह कैंसिल, दो से कैंसिल करेंगे दस, तो कितना हो जाएगा एक सौ नब्बे। सोलह चौके चौंसठ, चौंसठ और छः कितना हो जाएगा सत्तर, सत्तर डिवाइड में एक सौ नब्बे, जीरो से जीरो कैंसिल, सात बटा उन्नीस, ये इसकी प्रोबेबिलिटी होगी ऑप्शन बी। तो ये पंद्रह क्वेश्चन इससे पूछे गए थे। अगर किसी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।